अरे अरे कांस 2023 के रेट कापिट पर ये क्या हो रहा है? मतलब वर्ल्ड के तमाव टैलेंटेड अक्टर्स जहां अपना जल्वा बिखे रहे हैं तो हाल ही में कांस के उसी रेट कापिट पर एक अलग ही नजारा देखने मिल रहा है जी हाँ, एक यूक्रेणी मॉडल ने सभी के बीच कुछ ऐसा करना शुरू कर दिया जिसके बाद सिक्योरिटी को उसे वहां से पूरी तरह से ले जाना पड़ा तो चलिए बताते हैं आपको आकिर क्या है ये पूरी खबर? दरसल इन दिनो 76 कांस फिल्म फेस्टिवल काफी ज्यादा लाइम लाइट में है रड कापिट पर वर्ल्ड की तमाम हसीनाएं और तमाम टलेंटेड अक्टर्स अपना वहां जलवा दिखा रहे हैं लेकिन उसी बीच एक युक्रेणी फ्लैक के कलर के कपड़े पहन कर एक लेडी ने खुद पर वहां फेक बलर्ड डालना शुरू पर दिया लेडी ने ये हरकत की इसके बाद वहां मौजूद हर कोई दंग रह गया Security के उस लेडी को वहां से हटाने से पहले ही वो खुद पर फेक बलर्ड डाल चुकी थी के साथ yellow और blue colour की dress में red carpet पर पहुंची महिला ने पहले अपनी dress दिखाई और बाद में camera को अच्छे से smile देकर poses भी दिये लेकिन उसके बाद उसने कुछ ऐसा कर दिया जिसके बारे में किसी ने सोचा ही नहीं होगा In fact उसने किसी को सोचने का मौका ही नहीं दिया और खुद पर बलड डालना शुरू कर दिया हाला कि आपको बता दे कि वो बलड फेक था लेकिन वीडियो काफी ज्यादा शौकिंग था वो वीडियो काफी ज्यादा डिस्टर्ब कर देने वाला था कांस के रड कापिट पर ऐसा होना काफी बड़ी बात है जहाँ पूरे वर्ल्ड की नजरे गड़ी हुई है वहाँ कुछ ऐसा हो जाना कफी ज्यादा शौकिंग है डिपोर्ट्स की माने तो इस वुमिन ने युक्रेन की सपोर्ट में कांस के रट कार्पिट पर अपना प्रोटेस्ट जताया है हालकि महिला कौन थी इसके बारे में अब तक कोई जानकारी सामने नहीं आई है वही बात करें 76 कांस फिल्म फेस्टिवल की तो तमाम हॉलिवूड और बॉलिवूड की अदकारों ने यहाँ अपना जलवा दिखाया है बात करें बॉलिवूड सेलेब्रिटीज की तो सारा रिखान से लेकर मिनाल ठाकुर तक का हमने यहाँ जलवा देखा जिनके लुक्स काफी ज्यादा बोल्ड और खुबसूरत थे वही बात करें मानुशी छिल्लर की तो उन्होंने भी अपना यहाँ इस बार डेब्यू किया और उसके इलावा काफी सारे लोग यहाँ देखे जा चुके है इनफेक्ट आपको बता दे सपना चौधरी जी हाँ हरियाना की आन बान और शान सपना चौधरी ने भी इस बार कांस फिल्म फेस्टिवल में अपना डेब्यू किया जिनके लोग सकाफी ज्यादा वाइरल हो गए लेकिन दोस्तो इसे बीच ये वीडियो और फोटोस जैसे ही सामने आए हर कोई हराम हो गया फिल्हाल इस वीडियो में बस इतना ही इस पूरे इंसिडेंट के बारे में आपका क्या कहना है हमें कॉमन को की जरूर बताईए साथ ही वालेवुड से जूड़ी खबरों के लिए देखते रहें फिल्म में भी